अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं crime today news.
नाजरीन, jalpally eid gha में मुसलसल अवाम को परेशानी का सामना करना पड़ा है। आज ईद का दिन था और ईद की नमाज पढ़ने के लिए लोग आए थे, लेकिन उनके लिए कोई सहूलत नहीं। ना ही तो jalpally municipal की तरफ से कोई टेंट डाले गए, ना ही तो कमेटी की जानिब से, ना ही तो वो बड़े बड़े बातें और दावे करने वाले पॉलिटिकल लीडरों की जानिब से। इससे ये अंदाज़ा होता है कि सिर्फ ये बातें करना जानते हैं, अमली तौर पर पूरी तरह से ज़िफर है। आप देख सकते हैं कि पूरी तरह धूप में नमाज को अदा की गई, जबकि हुकूमत की जानिब से हर ईदगाह में टेंट डालने की बात की गई थी और लाखों रुपए मंजूर किए गए थे। फिर ये रुपये गए कहाँ पर, किसकी जेब में ये रुपये गए? कुछ ऐसे पॉलिटिकल लीडर और म्युनिसिपल के कुछ ओहदेदारों की जानिब से इस तरह का स्कैम किया जा रहा है और जिसकी वजह से अवाम परेशान है। ये एक काम नहीं, हर काम में इस तरह का खेल खेला जा रहा है। जरूरी है कि अवाम को अब जागने की जरूरत है और सवाल करने की जरूरत है हुकूमत से और उनके मुकामी लीडर से। तभी जाकर इनकलाब आएगा, तभी जाकर आपको जवाब मिलेगा। वरना याद रखिए, जिस तरह से हम हमारी जिंदगी जी रहे हैं, आगे चल के भी हम ऐसे ही जिएंगे और कोई बदलाव नहीं होगा और ज्यादा हम पर जुल्म जारी होगा। अगर हम सवाल करने वाले बन जाएं तो यकीनन ये हुकूमत को हम हिला सकते हैं और जब जवाब इनको देना होता है तब आपकी अहमियत पता चलती है और तब आपके पास ये लोग आते हैं और आपका काम करते हैं। क्योंकि हम सवाल नहीं कर रहे हैं, इसीलिए जवाब भी हमें नहीं मिल रहा है। बड़ी अफसोस की बात है, यहाँ पर टेंट डालने की जरूरत थी, यहाँ पर कई ऐसे सहूलतों की जरूरत थी, कोई सहूलत यहाँ पर नजर नहीं आई। साल में एक बार ईद होती है, बावजूद इसके यहाँ पर कोई सहूलत नहीं है। बड़ी अफसोस होता है उन मुस्लिम लीडरों पर जो मुसलमानों के नाम पर वोट तो मांगते हैं, लेकिन जब काम का वक्त आता है तो भाग जाते हैं। ऐसे लोगों से रहिएगा होशियार। एम हमीद के साथ मैं Sheikh Rahmat Ali, crime today news, Hyderabad.